हेलो गाइस, wealth express में आपका हार्दिक स्वागत है। गाइस, आज मैं आपके लिए तीन multibagger stock लेके आया हूँ, जो आप मंडे से वो लेवल के आसपास मिलते हैं तो आप उसमें एंट्री कर सकते हो और तीन से बारह महीने के लिए अपने पोर्टफोलियो में stock लेके रख सकते हो। तो वीकली चार्ट के ऊपर अपने एनालिसिस करेंगे और उसके पीछे का लॉजिक भी समझेंगे कि stock को क्यों बाय करना है। तो मैं आपको पहले ये बता देता हूँ कि गाइज अपने कल यूट्यूब पे अपना एक वीडियो डाला हुआ है लेट्स मेक मनी टुगेदर का सेकंड एपिसोड। सेकंड एपिसोड यानी कि अपने हर महीने के लास्ट दिन अपने एक वीडियो डालते हैं जो तीन से बारह महीने के लिए अच्छे मोमेंटम stock होते हैं तो वो बताते हैं। तो उसके ऊपर वीडियो डाला है तो जाके देख सकते हो अगर किसी ने देखा नहीं है तो उससे आपको पता चलेगा कि कौन से कौन से stock है और इसमें अपने पुराने जो stock दिए उसका भी मतलब ट्रैक रिकॉर्ड चेक करते हैं कि कैसा परफॉर्मेंस दे रहा है, तो आपको सब समझ में आ जाएगा। तो ये वीडियो देखोगे तो आपको समझ में आ जाएगा कि ये सीरीज़ के पीछे क्या है, वीडियो बनाने के पीछे का लॉजिक क्या है, मेन पर्पज़ क्या है, वो भी आपको इसमें बताया हुआ है। तो ये वीडियो जाके देख सकते हो। उसके अलावा जो पहली बार चैनल पे आया तो चैनल को सब्सक्राइब करके रख सकते हो। आपको इंट्राडे के stock मिलेंगे, ऐसे अलग-अलग स्ट्रेटजी के ऊपर भी मिलते रहेंगे वीडियो। और उसके अलावा मैं आपको पूरा चार्ट एनालिसिस सिखाता हूँ। सिखाता हूँ यानी कि ऐसा नहीं कि लेवल बता के निकल गया, आपको पूरा उसके पीछे का लॉजिक समझाऊंगा। तो बैक टू बैक अगर आप पाँच दस वीडियो देखोगे तो आपको भी समझ में आ जाएगा और आप अपना चार्ट एनालिसिस खुद से भी कर सकते हैं। तो आप चैनल को सब्सक्राइब करके रख सकते हो। उसके अलावा अगर आपके पास टेलीग्राम है तो टेलीग्राम भी ज्वाइन कर सकते हो, लिंक मैंने दे दिया है डिस्क्रिप्शन में। तो इसमें क्या होता है, लाइव मार्केट में भी अपने ट्रेड देते रहते हैं। जैसे कि फ्राइडे को लिबर्टी शूज दिया था हमने, 280 के ऊपर आपको बाय करना था, 272 का स्टॉप लॉस था, 300 और 310 का टारगेट था। तो आप देखोगे जाके लिबर्टी शूज में, इसमें पूरा आपको चार्ट एनालिसिस करके बताया कि ये stock को क्यों बाय करना है, उसके पीछे का कौन से इंडिकेटर अपने यूज़ करेंगे, तो वो आपको समझ में आ जाएगा। तो आप भी अपना डिसीजन ले सकते हो कि जब भी ऐसा सेटअप बनता है तो stock कैसा परफॉर्मेंस देता है। तो आपको पता होगा लिबर्टी शूज़ ने कल जैसे ही 280 का लेवल क्रॉस किया तो उसने 313-14 का हाई मारा था, यानी कि अपना जो भी टारगेट था वो अचीव हो गया। तो आप कैलकुलेट कर सकते हो एक ही दिन में आपको 10% से भी ज़्यादा का रिटर्न मिल गया है। तो ऐसे ही टेलीग्राम पे अच्छे अच्छे ट्रेड देते रहते हैं, तो अगर आप ज्वाइन करके रखोगे तो आपको अच्छे लाइव मार्केट में ट्रेडिंग मिलते रहेंगे गाइस। तो अभी अपने चलेंगे multibagger stock के बारे में बताएंगे, वीकली चार्ट के ऊपर एनालिसिस करेंगे। तो पहला stock का नाम है एस्कॉर्ट्स। एस्कॉर्ट को आपको बाय करना है। बाय करने का मेन रीजन क्या है, उसके पीछे का लॉजिक आपको पता है। अपने multibagger stock होते हैं वो वीकली चार्ट के ऊपर एनालिसिस करते हैं। तो stock का नाम है एस्कॉर्ट। वीकली चार्ट के ऊपर एनालिसिस करेंगे और एनालिसिस डेट की कौन सी है, एक अक्टूबर 2022, यानी कि अपने हर सैटरडे को multibagger stock के बारे में वीडियो आते हैं। तो एक एक अग, एक अक्टूबर 2022 आज का सैटरडे का दिन है। पहला रीज़न क्या है? रेसिस्टेंस बिकम सपोर्ट। तो आपको पता है आपने सबसे ज़्यादा इस पे भरोसा करते हैं रेसिस्टेंस बिकम सपोर्ट पे। तो इसमें क्या होता है कि stock कोई एरिया से रिजेक्शन लेता है, तो ध्यान से देखो कि वीकली चार्ट में stock कर क्या रहा था, ये एरिया से कंसोलिडेट कर रहा था, बार बार रिजेक्शन ले रहा था। तो ये stock का क्या हो गया, ये पूरा रिजेक्शन एरिया हो गया। उसके बाद फाइनली उसने एक वीक में ऐसा है कि उसने ब्रेकआउट दे दिया, ब्रेकआउट दे के ऊपर क्लोज दिया, यानी कि ब्रेकआउट कंफर्म हो गया। उसके बाद कोई भी stock होता है रिटेस्ट करने के 90 परसेंट नीचे आता है, तो ये stock ने भी दो वीक में नीचे आया और रिटेस्ट कहाँ पे किया, उसका पहले जो सप्लाई जोन था वहाँ पे stock ने क्या बनाया, यहाँ पे डिमांड जोन बनाया। और जैसे डिमांड जोन का हाई ब्रेक होता है, यानी कि इसको आप बोल सकते हो रिटेस्ट कैंडल, रिटेस्ट कैंडल का हाई ब्रेक होता है तो अपना ट्रेड कंफर्म हो जाता है, stock ऊपर जाने के लिए रेडी होता है। तो ये वीक देखोगे तो stock ऊपर गया था, उसके बाद ये वीक में भी stock ऊपर ही है अभी, यानी कि अपना कॉल ऑलरेडी एक्टिव हो चुका है, ये आपका स्टॉप लॉस एरिया हो जाएगा। पहले जो सप्लाई जोन था ये stock का अभी क्या हो जाएगा, डिमांड जोन हो जाएगा। दूसरा रीजन कौन सा है, ट्रेंड लाइन विल सपोर्ट. अभी ट्रेंड लाइन का सपोर्ट मिल रहा है, अभी नहीं मिल रहा है, लेकिन stock आप ध्यान से देखोगे नीचे तो ट्रेंड लाइन का यहाँ पे सपोर्ट आ रहा है, ट्रेंड लाइन का यहाँ पे भी सपोर्ट आ रहा है, ट्रेंड लाइन का बैक टू बैक यहाँ पे भी सपोर्ट लिया है। और जैसे stock इनकेस अगर गिरता है आने वाले दो तीन वीक में तो उसको फिर से ट्रेंड लाइन का सपोर्ट मिलेगा, फिर से stock ऊपर जाने के बहुत हाई चांस हो जाते हैं, तो उसको ट्रेंड लाइन का भी सपोर्ट मिल सकता है फ्यूचर में। तो ये stock बहुत हाई चांस है कि stock यहाँ से गिरने के बहुत कम चांस है और ऊपर जाने के बहुत ज़्यादा चांस है। तो ये stock आप अपने पोर्टफोलियो में लेके रख सकते हो, बहुत हाई मोमेंटम stock है, तो आराम से आपके पैसे डबल कर सकता है, वो भी एक साल के अंदर। तो अभी इसको बाय कब करना है, तो बाय एट सी एम पी अभी कितना चल रहा है एस्कॉर्ट का, आप देखोगे क्लोजिंग प्राइस फ्राइडे का इक्कीस सौ सत्ताईस पॉइंट आठ है, तो आपको ये लेवल के आसपास मिलता है तो आप बाय कर सकते हो। चार हज़ार दो सौ पचास का टारगेट है, यहाँ से stock डबल हो सकता है, लेकिन आपको स्टॉप लॉस भी लगाना बहुत जरूरी है guys. S L executive weekly close below अठारह सौ अस्सी अठारह सौ अस्सी यानी कि ये stock का जो डिमांड जोन है उसके नीचे समझो stock गिरते गिरते कुछ बैड न्यूज आ गया और उसके नीचे क्लोज देता है, वीकली क्लोज, ध्यान से सुनना, वीकली क्लोज यानी कि फ्राइडे को होता है। तो वीकली क्लोज जब भी देता है तो आपको यहाँ से एग्जिट करना है, आपका स्टॉप लॉस हो गया और stock में फिर से गिरावट भी नीचे की साइड आ सकती है, वो भी आपको ध्यान में रखना है। तो बाइंग लेवल से अभी रिस्क कैलकुलेट करोगे तो बारह परसेंट का आ रहा है, रिवॉर्ड देखोगे तो हंड्रेड परसेंट का है, तो रिस्क रिवॉर्ड कितना हुआ, वन इस टू एट का हुआ। टाइम पीरियड तीन से बारह महीने, ये भी आपको ध्यान में रखना है, तीन से बारह महीने लग सकता है। ऐसा जरूरी नहीं कि मैंने अभी बता दिया इक्कीस सौ सत्ताईस तो वो stock हर महीने मतलब आठ परसेंट ऊपर ही जाएगा, क्योंकि मैंने बारह महीने बोला है, यानी कि हर महीने आठ परसेंट ऊपर जाएगा, ऐसा नहीं होता। क्योंकि इसमें क्या होता है, कभी-कभी stock में भी साइडवेज यहाँ से चला जाए, दो तीन महीना फिर से ब्रेकआउट दे के ऊपर नया हाई बना के चला जाए, तो वो आपको ध्यान में रखना है। तीन से बारह महीने अगर आपके पास फंड है तो ही लगाओ, ऐसा मत सोचो कि दो तीन महीने के लिए पैसे है तो लगा के रख देता हूँ, पाँच दस परसेंट तो मिलेगा, ऐसा नहीं होता। कभी-कभी आपका वो पैसे फंस भी जाते शॉर्ट टर्म के लिए, तो आपको इतनी तैयारी रखनी है, तीन से बारह महीने अगर आपके पास पैसे है तो ही लगा सकते हो। तो ये अपना पहला stock हो गया एस्कॉर्ट। अभी मैं आपको दूसरा stock बताऊंगा जिसका नाम है टीसीपीएल पैक टीसीपीएल पैक आपको वीकली चार्ट के ऊपर एनालिसिस करेंगे, stock को बाय करना है, तीन से बारह महीने के लिए पोजीशन बना के रखना है। तो stock का नाम यहाँ पे देख सकते हो टीसीपीएल पैक वीकली चार्ट के ऊपर एनालिसिस करेंगे और एनालिसिस डेट कौन सी रहेगी? एक अक्टूबर 2022 यानी कि सैटरडे का दिन। Resistance become support resistance become support अपने सबसे ज़्यादा भरोसा करते हैं, आपको भी पता है। तो stock कर क्या रहा है? stock ऊपर जा रहा था, रिजेक्शन ले रहा था, ऊपर जा रहा था, रिजेक्शन ले रहा था, फाइनली ब्रेकआउट दे के ऊपर गया है, लेकिन रिटेस्ट करने कहाँ पे आया? नीचे आया। नीचे कौन से एरिया में आया? ये stock का पहले जो सप्लाई जोन था वहाँ पे रिटेस्ट करने आया और रिटेस्ट कैंडल के हाई के ऊपर भी stock गया हुआ है, यानी कि अपना ट्रेड कंफर्मेशन मिल गया है, stock ऊपर जा रहा है और अपने को स्टॉप लॉस एरिया भी पता चल गया है। ये वाला एरिया अपना अभी डिमांड जोन है, यानी कि उसके नीचे क्लोज दे तो अपना एग्जिट करना है। तो पहला रीजन हो गया। दूसरा रीजन देखोगे तो ट्रेंड लाइन का सपोर्ट है। ट्रेंड लाइन का सपोर्ट यानी कि आप वीकली चार्ट में देखोगे, जब भी आपको ट्रेंड लाइन का सपोर्ट पे भरोसा करना है तो दो सपोर्ट ऑलरेडी मिलने होने होने चाहिए, तो तीसरे सपोर्ट भी आपको भरोसा करना है। ऐसा नहीं कि यहाँ पे आपने ट्रेंड लाइन ड्रॉ की और यहाँ पे आप सोचो कि ट्रेंड लाइन का सपोर्ट, बहुत कम चांस है आपको एटलीस्ट दो से ज़्यादा सपोर्ट मिले तभी आप वो ट्रेंड लाइन पे भरोसा कर सकते हैं। तो यहाँ पे ऑलरेडी एक सपोर्ट मिल रहा है, यहाँ पे दूसरा सपोर्ट भी मिल रहा है और यहाँ पे तीसरा सपोर्ट आ गया, यानी कि ट्रेंड लाइन का भी सपोर्ट आ रहा है। अगर stock समझो यहाँ से नीचे भी गिरता है तो पहले उसको ट्रेंड लाइन का सपोर्ट ब्रेक करना पड़ेगा, उसके बाद डिमांड जोन आएगा वो भी ब्रेक करना पड़ेगा और उसके बाद नीचे stock को क्लोज देना पड़ेगा। तो बहुत कम चांस है कि stock नीचे गिरे, कहीं ना कहीं यहाँ से नीचे गिरेगा तो भी फंस सकता है, फिर से stock में ऊपर की साइड जा सकता है। तो stock को अभी आपको बाय कब करना है, तो अभी सीएमपी कितना चल रहा है, ग्यारह सौ छिहत्तर चल रहा है, तो अभी आप बाय कर सकते हो। टारगेट है तेईस सौ पचास का, तेईस सौ पचास यानी कि stock यहाँ से डबल हो सकता है। S L exit weekly close below नौ सौ पचपन, नौ सौ पचपन यानी कि ये stock का पहले सप्लाई जोन था, ये stock का क्या हो गया, डिमांड जोन हो गया, इसके नीचे वीकली क्लोज देता है तो आप क्या कर सकते हो, एग्जिट कर सकते हो। तो रिस्क कितना है, <clears throat> उन्नीस परसेंट का है। ये एक कैसा stock है, अपने multibagger Stock में सबसे ज़्यादा रिस्क अपने अब तक का उन्नीस परसेंट दिया है। नॉर्मली अपने दस से पंद्रह परसेंट के बीच में ही होते हैं, लेकिन अभी गाइज ऐसा ज़रूरी नहीं, मैं stock one by one check करता हूँ, उसमें कोई भी stock अच्छा लगता है वहाँ पे मैं देखता हूँ और आपको बताता हूँ, रेकमेंड करता हूँ। तो मैं बहुत सारे stock ढूंढे तो ये तीन stock के सबसे बेस्ट लग रहे थे, इसलिए मैं आपको बता रहा हूँ। तो उन्नीस परसेंट का रिस्क है, रिवॉर्ड कितना है, हंड्रेड परसेंट का risk reward one is to five का रहेगा। टाइम पीरियड रहेगा तीन से बारह महीने पोजीशन बना के रखोगे तो ये stock आपके डबल करके देंगे पैसा। तो ये अपना दूसरा stock हो गया टीसीपीएल पैक जो आपको बाय करना है, सीएमपी पे भी बाय कर सकते हो। अगर आपको उन्नीस परसेंट ज़्यादा लगते हैं तो stock में थोड़ी गिरावट आए वहाँ पे भी बाय कर सकते हो, लेकिन उसने ऑलरेडी ट्रेंड लाइन का सपोर्ट ले चुका है। एक्चुअली आप देखोगे तो ये stock फ्राइडे को टेन परसेंट यहाँ से भाग गया है।
अगर समझो फ्राइडे को टेन परसेंट की जगह दो चार परसेंट ऊपर जाता है तो आपका रिस्क ऑलरेडी कम हो जाता है। यहाँ पे आपको उन्नीस की जगह कितना आ जाता है, बारह तेरह परसेंट आ जाता है। लेकिन <clears throat> कल के दिन ही देखोगे तो फ्राइडे को ये stock टेन परसेंट ऊपर चला गया है। तो देखो गाइस, कोई भी अच्छा stock होता है वो सस्ते में नहीं मिलेगा इतना ईजीली, तो आपको इसमें रिस्क लेना ही पड़ेगा उन्नीस परसेंट का। <clears throat> तो अपना दूसरा stock हो गया टीसीपीएल पैक। अभी मैं आपको तीसरा stock बताऊंगा जिसका नाम है Mahindra life space. Mahindra life space को आपको बाय करना है। बाय करने का लॉजिक आपको समझाऊंगा, वीकली चार्ट के ऊपर अपने एनालिसिस करेंगे। तो stock का नाम यहाँ पे देख सकते हो Mahindra life space, weekly chart के ऊपर एनालिसिस करेंगे और एनालिसिस डेट रहेगी एक अक्टूबर 2022। तो इसमें भी सेम है, रेसिस्टेंस बिकम सपोर्ट। ध्यान से देखोगे तो stock में यहाँ पे एरिया में बहुत कंसोलिडेट कर रहा था, यानी कि stock का आप बोल सकते हो सप्लाई जोन थोड़ा बड़ा था, नॉर्मली इतना नहीं होता, लेकिन कौन सा था यहाँ पे 440 और तीन सौ अट्ठानवे के बीच में stock ने बहुत टाइम यहाँ स्पेंड किया, यानी कि आप इसको बोल सकते हो कंसोलिडेट एरिया भी बोल सकते हो। सबसे ज़्यादा टाइम यहाँ पे stock ने स्पेंड किया है। ये एरिया जो आपको दिख रहा है उससे उसके बाद stock ने फाइनली ब्रेकआउट दे के ऊपर गया है। देखोगे तो ऊपर गया है, ऊपर जाने के बाद यहाँ पे रिटेस्ट करने यहाँ पे आए। अपने नॉर्मली क्या करते हैं, रिटेस्ट कैंडल के हाई के ऊपर बाय करते हैं, लेकिन आप ध्यान से देखोगे तो ये बहुत बड़ा एरिया के बाद stock ने ऊपर जाने के बाद उसका जो नीचे से ट्रेंड लाइन का सपोर्ट भी आ रहा है। देखोगे तो यहाँ पे एक टाइम, ये सेकंड टाइम, <clears throat> यहाँ पे थर्ड टाइम, ये फोर्थ और फिफ्थ, यानी कि मल्टीपल टाइम, यानी कि पाँच छः टाइम से ज़्यादा उसको ट्रेंड लाइन का भी सपोर्ट मिल रहा है, यानी कि स्ट्रॉन्ग स्ट्रॉन्ग ट्रेंड लाइन है ये वाली। तो और उसका ट्रेंड लाइन भी देखोगे तो अभी ऊपर जा रही है, यानी कि उसका कंसोलिडेट एरिया तो उसके ऊपर ही उसने सपोर्ट लिया है ट्रेंड लाइन का, और stock यहाँ से ऊपर जाने के लिए एकदम रेडी हो सकता है। इसीलिए आपको इसमें रिवर्सल का वेट नहीं करना। अगर stock गिरता है तो भी उसको ट्रेंड लाइन का सपोर्ट पहले ब्रेक करना पड़ेगा, फिर उस इतना बड़ा उसका जो सप्लाई जोन था यहाँ पे stock का डिमांड जोन बन सकता है और वो भी ब्रेक करना पड़ेगा, उसके बाद नीचे आएगा। तो बहुत कम चांस है कि stock यहाँ से उसके नीचे क्लोज दे। तो आपको इस stock को बाय करना है, सीएमपी पे बाय कर सकते हो। stock का नाम है महिंद्रा लाइफ स्पेस। अभी C M P four seventy two चल रहा है तो आपको अभी बाय करना है, 950 का टारगेट लगाना है। S L exit weekly close below three ninety eight, three ninety eight यानी कि इतना बड़ा उसका जो डिमांड जोन बनेगा उसके नीचे अगर क्लोज देता है तो ही आपको एग्जिट करना है। तो इसमें रिस्क है सोलह परसेंट का, रिवॉर्ड हंड्रेड परसेंट का, risk reward one is to six का है और टाइम पीरियड तीन से बारह महीने पोजीशन बना के रखनी है। तो गाइज मैंने आपको ये तीसरा stock बताएंगे दिया जिसका नाम है महिंद्रा लाइफ स्पेस। यानी टोटल अपने तीन multibagger stock बताए। पहले stock का नाम है एस्कॉर्ट जो आपको बाय करना है, दूसरा stock है टीसीपीएल पैक जो आपको बाय करना है और तीसरा stock है महिंद्रा लाइफ स्पेस जो अच्छा multibagger stocks साबित हो सकता है, लेकिन स्टॉप लॉस लगाना भी बहुत ज़रूरी है। तो आप जब भी कोई भी stock में एंट्री लो तो वहाँ पे पेन और पेपर में आप स्टॉप लॉस की एंट्री भी लिख सकते हो, क्योंकि दो तीन वीक के बाद आप भूल जाओगे कि मैंने कौन सा स्टॉप लॉस दिया था, तो आपको वो वीडियो ढूंढना पड़ेगा। उससे अच्छा है तो आप अभी जो लेवल मैंने दिए है वो लेवल लिख के रख सकते हो।
और जैसे जैसे stock ऊपर जाता है वैसे वैसे आप इसमें क्या कर सकते हो, ट्रेल स्टॉप लॉस कर सकते हो, वो भी आपको ध्यान में रखना है। ट्रेल स्टॉप लॉस यानी कि आपको पता होगा बहुत सारे stock अपने ऐसे हैं जो बाइंग लेवल से 30-40% ऊपर है, तो अभी आप वो पुराना स्टॉप लॉस तो नहीं लगा सकते, उस, लेकिन उसका जो रिसेंट स्विंग होता है उसके नीचे आप स्टॉप लॉस लगा सकते हो। तो वो डिसीजन आपको खुद से लेना पड़ेगा कि स्विंग कैसे काम करता है। जैसे इसमें मैं एग्जांपल के तौर पे बताऊँ, जो लोग को अगर पता नहीं है स्विंग कैसे काम करता है, जैसे कि समझो आपने यहाँ पे बाय बोला है, ध्यान से देखना, यहाँ पे बाय बोला तो stock ने यहाँ पे ऊपर गया, ये स्विंग लिया, फिर से ऊपर गया, फिर से यहाँ पे स्विंग लिया, stock ने फिर से ऊपर गया। जैसे ही उसका प्रीवियस ये हाई ब्रेक हो जाता है तो आपका स्विंग यहाँ पे आ जाएगा, तो इसको आपको स्टॉप लॉस लगाना है। फिर ये स्टॉप लॉस आपका नहीं होगा, ये होगा। फिर आपको क्या करना है, वेट करना है, जैसे कंसोलिडेट करके फिर से ऊपर जाता है तो आपका स्विंग वाला एरिया ये वाला हो गया। तो आपको ऐसे ही करना है, जैसे नया हाई बना था, जैसे यहाँ से stock अभी यहाँ पे स्विंग लिया है और समझो stock यहाँ से ब्रेक करके ऊपर जैसे ही जाता है, ये प्रीवियस उसका हाई ब्रेक कर दिया तो ये आपका कंफर्मेशन हो जाता है और ये आपका स्विंग गियर वाला हो जाता है। तो ऐसे ही आपको ट्रेल करते जाना है स्टॉप लॉस। तो गाइज आज की वीडियो में इतना ही था। वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके जाना और चैनल को सब्सक्राइब करके रख सकते हो, और टेलीग्राम जिसके पास है वो भी आप ज्वाइन करके रख सकते हो। इसमें आपको अच्छे अच्छे लाइव मार्केट में ट्रेड मिलते रहेंगे गाइज। तो thank you, bye bye, take care. कल मिलते हैं स्विंग ट्रेडिंग वीडियो में। Bye, thank you, bye bye, take care. Please video को लाइक करके जाना।